So guys welcome back to my video, इस तो काई एक वीडियो के टॉपिक पर आते है, आज की वीडियो हम डिसकास करने वाले है WSL के बारे में तो सबसे पहले कि WSL के पारे में जान लेते है WSL stands for Windows Subsystem Linux तो यह जो WSL feature है वोसी Windows 10 users के लिए, तो सबसे पहले तो WSL के जान लेते कि WSL क्या काम आता है तो सबसे पहले बता दूँ अगर आपको कोई operating system download करना और install करना अपने PC वे WL, Kalinix हो गया या Ubuntu, Mint, etc. वो सारे system हो गए तो यहां पर आपको करना परता है dual boot और आपको वर्चल बॉक्स दालके आपको run करना परता है तो यहां पर Windows ने क्या सोचा कि हम लोग ऐसा कुछ feature लाते है कि Windows 10 के अंदर ही आपको operating system यूज कर सकते है वो भी one click के अंदर तो यहां पर Windows 10 ने क्या किया कि WSL नाम का फीचर जाया लाया Windows Subsystem Linux इससे क्या होगा कि आप खाली वन click के अंदर सिर्फ अंदर आप सिर्फ कोई भी काली Linux Ubuntu या Linux operating system डाउंलोड कर सकते हो डायरेक्ट Windows के अंदर ना आपको dual boot करने की ज़रूद वर्चुल बॉक्स का इंस्टॉल करने की ज़रूद कुछ इंस्टॉल नहीं करना खाली आपको कुछ सेलेक्ट करना है कौनसों operating system चाहिए आपको डाउंलोड करना है 100 MB के अंदर रहेगा बस आपको इसको इंस्टॉल करके आप यूज कर सकते हो अब उसको CLL मोड में यूज कर सकते हो वह सारा का सारा कैसे करना है वह आज की वीडियो में आम लोग जानेंगे तो डेर की इस बात की वीडियो शुकरते हैं मैं पाविकोजा आप देख रहें चूट ने वाइस जो आपने वाच उक्टर स्कुन तो यहां पर पहले की यहां पर जो डबल एसल यो फीचर है अगर आपको अपने मोग ऑंडू अबल करना वह तो आपको मैनुली करना पड़ेगा यह डिफॉल्ट जो है वह वह विंडोस टेंड में डीसे बल रहता है यहां पर दो मेतल सकते और आपको पावर से भी याँशेरं इसको अनेबल कर सकते और को चिंपर का ढ़िए बहुत नहीं चेहां cordage और करनािस पछिपट करना। और उदर apps search करना है, बहुत ही simple है, एप search कर लिया, और उसके बाद यहाँ पर आपको apps and features में scroll down करना है, सबसे बहले हो, यहाँ पर scroll down करने के बाद, यहाँ पर आप देख से क्यों programs and features का option है, तो उसके आपको click करना है, और यहाँ पर आपको run on windows feature का option रहेगा, वो उसके जाना है, तो वो आपको मिलेगा एकदम last में, तो यहाँ पर देख सकते windows subsystem for linux, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, यह पहले से enable नहीं है, तो हम लोग को tick करना है, और ok करना है, तो आप क्यों होएगा कि आपको यह feature enable करेगा आपके windows में, और आपका windows रिस्ट तो यहाँ पर देख सकते है, restart now का option है, तो सबसे पहले तो मैं restart कर लेता हूँ, और फिर से आता हूँ, so guys, यहाँ पर हम लोग windows अपना restart करके आ चुके, तो अभी आपको क्या करना है, आपको, जैसी आपका WSL feature है, आपके windows के अंधर enable हो जाए, उसके बाद क्या करना है बता यहाँ पर लिखना आपको कौंसा जो operating stuff और download करना है, यहाँ पर various operating system available है, जैसे Kali Linux, Ubuntu, Fredo, Mint, Alpine OS, etc., यहाँ बहुत सारे आप उसके official Microsoft की website में चांके देख सकते हो, कौंसे कौंसे operating system available है, मैंने link भी देदूंग, description, यहाँ पर मैं Kali install करना चाहता हूँ, Kali लिखना, simple, और जैसे मैं Kali लिखा, यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत चाहरी है, आपको काली लिखना है, पहला option आगा है, यह वाला ही, विखर आप चाहते हैं, Ubuntu, तो मैं Ubuntu लिख लेता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहला option आगा है Ubuntu, तो वैसे आप कोई भी यहाँ पर ऑप्रेटिंग स्टेम डाउन्डोड पस्टेम बहुत आ रहे हैं, तो फिलाज तो हम लोग Kali Linux इंस्टॉल करना है, तो Kali Linux को यहाँ पर इंस्टॉल कर लेता हूँ, और यहाँ पर मैं इंस्टॉल पर simply click करना है, आपको कुछी का, आपके microphone के लिए अगर आपको निडालना तो cancel भी इंस्टॉल रोना तो चालूई होए जाएगा, अब मैं बदाता हूँ यह कितने size का है, यहाँ पर स्टॉल करोगे, तो आपको यहाँ पर दिखेगा कि इतने approximate size कितना है, तो इसका size है 185 MB का है, तो आप जो Kali Linux वर्चॉल बॉक्स में इंस्टॉल करते थे और डिवल बूट करने के टाप पर जो इंस्टॉल करते थे Kali Linux को at least जो वह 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 1GB के ऊपर का जो रहता है उसका drive तो उतना 1GB इतना जरू डाउनलोड करने की जरूत ही नहीं, तो यहाँ पर आपको बस इतने से 100-200 MB में का Kali Linux इंस्टॉल हो जाएगा, तो यहाँ पर देख सकते है, अभी का Kali Linux इंस्टॉल हो चुका है, अब आपको करना है, लाँच करना है, और Bli Mode का setup होगा, यहाँ देखते हैं, आपको कि आपको समझे याँगा है, तो यहाँ पर पूछ रहा है, वो User name का पूछ रहा है, यहाँ पर यूजर नेम आपके हिसाब से आपको कोई भी set कर देना है, आप अपना नाम डाल सकते हैं, आपकोई भी डाल सकते हैं, तो यहाँ यहां पर मैं set करूंगा tor और enter करना है उसके बाद यहां पर आपको password set password यहां पर मैं 12456 set कर दूंगा enter यहां पर आपको password दिखेगा नहीं तो गा extension लेना आपको यहां पर password नहीं दिखेगा बट actual मैं type हो रहा है यहां पर मैं feature type कर लेता 123456 यहां पर password यहां पर successfully set हो चुका और यहां पर हम लोग tor का Linux में आ गए तो यह का Linux का है PLI mode का अब आपको जाना है GUI mode अगर आपको डाउनलोड करना है आप इसमें भी का Linux यूज कर सकते हो बहुत ही सिंप तो मैं पहले बहुत है तो यह टर्मिनल फिल्ड से आपको open कैसे simple है अगर आप बंद करते तो यहां से आप ping भी कर सकते हो यहां पर start में pin कर सकते हो तो मैं यहां पर pin कर लेता हूँ तो यहां पर देख सकते है नीचे आ गएगा का Linux आप इससे भी on कर सकते हो यहां पर कलिनिक्स on हो जाएगा उसके बाद अगर आपको ऐसे नहीं करना यहां पर simple है आपको shift दबाना है और right click करना है जैसे आप right click करोगे तो यहां पर तो यहां पर तो यहां पर folder के अंदर जाके करना पड़ेगा यहां पर यहां पर में अपने drive के अंदर आपको यहां पर right click करना है shift दबाना है और right click करना है यहां पर नीचे आपको option दिखेगा open Linux shell यहां पर यहां पर मिल जाएगा तो यहां पर अब आता है कि अगर आपको कल्निक्स को GUI mode पर करना है तो सबसे फहले तो आपको यहां पर update upgrade कर ले मैं update upgrade कर लेता हूँ यहां पर मेरे को password पूछेगा तो आप लोग password डालने जो आपने starting और यह जो और यह time लेगा अभी update करने में अभी जितना time लेगा वह आपके net के speed के ओपर depend करता है paradise तो वह देख लेना आपका चितना रहेगा तो अपडेट करने पाद आपको एक पार upgrade करना है और उसके बाद एक का दो libraries packages जो है इंस्टाल करना है मैं आपको बताऊंगा इससे होएगा क्या कि आपका जो वह GUI mode install हो जाएगा GUI mode में आप रन कर सकते तो हम लोग wait कर लेते तब तक यहां पर देख सकते हैं हम लोग अपडेट हो चुका है तो अब यहां पर मैं एक चीज़ आपको बताना बुलिगा कि अगर आपको अपना कालिक्स थोड़ा fast चलवाना है थोड़ा fast work करना करना है तो यहां पर आपको कमांड देना पड़ेगा वह मैं बता देता हूं मैंने यह कमांड फाइल जो नीच अपलोड किये description आप चेक कर सकते हैं और यहां पर यह दे सकते हैं कि यह ट्रांस्पोर्ट है वाला है वह आपको कमांड डालना है कि copy करना है आपको और यहां पर आके paste कर देना है और enter करना है simply कुछ नहीं है यहां पर आपको error आ सकता है बड़ उसके लिए आपको simple क्या करना है upgrade कर लेना है यहां पर upgrade कर लेना है यहां पर upgrade का upgrade है तो हम लोग को simply उसको वाई करेंग और enter कर दे यहां पर अप्ग्रेड हो चुका है तो यहां पर अप्ग्रेड हो चुका है तो यहां पर अप्ग्रेड होने के बाद आपको करना क्या है वह आपको मालूम है कि आपको ट्रांस्पोर्ट वाला जो कमांड दिया है वह आपको डालना है नहीं पर फोड़ करना है और यह कॉपी समार्ण को कंबी कर लएगा दूसरा P is a उसको और यहां पर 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 यहा तो सबसे पहले तो हम लोग XR XFC वाला डाउनलोड कर लेते हैं कि हम लोगने copy किया और यहां पर और एंटर करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं जैसे वह डाउनलोड होजेगा आपको वाई करने और यहां पर आपको वेट करना के लिए सारा चीज यह में चीज यह कुछ बड़ा बड़ा है जादा स्टोरेज लेगा एक्चल यहां पर देख सकते हैं एट लिस्ट यह 250 MB का चीटना डाउनलोड होएगा और स्टोरेज लेगा 900 MB तो उतना टाइम लगेगा आपना डाउनलोड होना है के लिए तो वेट करना यह आपके नेट के स्पीड के ओपर डिपेंड है और इसको कुछ छेड़ चाड़ मत करना इसको यह में चीज है गाईस तो वेट कीज आप सकते को आपको कॉंसे language में चीजिए MMA आपको में चीज़ करूआगा तो इंगलिस उसके पास यहां पे जो सेट अप होना चालो होजाएगा आपने आप इंगलिस वर्जिन तो यहां पे सेट अपोने का उनी का उतना वाधात आपको क्या-क्या चीज करनी है तो यहां अब हमलोग को एकसेसी 4 जो टेक्स्टॉप एंव्रमेंट होई चुका है हम यहाँ पर करते हैं अब एकसाथ कर लेते हैं बहुत ही सिंपल है आपको यहाँ पर कॉपी पेस्टी करना है और हमने पासवड फुसरी आपको पासवड दाल लेना है इन्स्डाइब करना अगर यहाँ पेरी दी यहाँ पर करना है। यहां से इन्सडाइब को फट करना엽 यहाँ फटीар से धाल हो सक्त Oblast험 यहां को कहा है। आपको यहाँ चाहर पर करना हम यहाँ कΗांकिने चाहँ है। और लास्ट है वो कमांड वो कॉपी करना है यह बेसिकली XRDP को स्टार्ट करने के लिए यहां पर कॉपी करके पेस्ट कर देंगे आपको ऐसा कुछ यहां पर दिखेगा कि स्टार्ट डीमोट डेक्सटोप प्रोटॉकॉल सर्विस अगर यह दिखे रहा है तो आप सही रास्ते पे जारहे हो और अगर आपको अगर चेक कर रहा है कि रन हो रहा है कि नहीं आपका तो यहां पर जो second last command है उसे चेक कर सकते हैं यह आपको status दिखाएगा आपका xrdp का copy है हम लोग यहां पर paste कर लेते और enter करते तो यहां पर हम लोग को running status दिखा रहा है अब का करने है अब यह आपको करना है यह पर दिखाएगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर सर्च बॉक्स में जाना है और यहां पर remote desktop connection लिखे तो यहाँ पर आगया सबसे पहला यहाँ को एंटर करने और यहाँ पर अपका मेरा पहले से IP आपका IP नहीं रहेगा आपको अपना IP यह जो copy किया था वहला आपको यहाँ पर put करने और connect पर लिखने और आपको यहाँ कुछ comment prompt आएगा तो यहाँ पर आपको yes कर देना है और बस wait करना है अब यहाँ पर आपको पूछेगा username और password तो यह username जो आपके सबसे पहले set किया था न वही username पूछेगा तो मैंने set किया था tor और इसका password था 123456 और enter जैसे इसको enter करेंगे तो यहाँ पर आपका desktop version turn on हो जाएगा अब यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको clear करना चाहूंगा कि अगर आपको यह XFC वाला desktop version है बट यहाँ पर काली Linux या कोई भी Linux distribution के लिए बहुत सारे desktop के अलग-अलग हो आते है मैंने सिख XFC 4 इसलिए चूज किया कि यह light weight है यह आपके processor पे जादा load नहीं डालेगा आप genome करके भी एक version आते desktop version वह यूज कर सकते है यह XC4 यह बहुत सारे ऐसे version आते है आपको Google में आपको मिल जाएगा आप वह download करके यूज कर सकते है पस step process CME है बस खाली आपको EXC4 की बहुत सिंपल है यहाँ पर टर्मिनल देख सकते है इसका थोड़ा आपको मामेर को लगेगा कि आपको सी थोड़ा पूरा लुक देता है क्योंकि लिए lightweight मैंने चूज किया है आप genome यूज कर सकते है तो यह आपको थोड़ा NC लुक मिलेगा बट यहाँ पर लुक का कुछ ल सादा है लोड नहीं देगा यह चीज आप Windows के साथ काली लिनुक्स भी चला सकते हो यह चीज है विजाओ विजाओ वर्चल बॉक्स और विजाओ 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 बूट की एकसेटर यहाँ पर राउजर तो चल नहीं रहा है उमें भी दूसरा कुछ प्रॉब्लम रहेगा बाट यहाँ पर देख सकते हो सारी चीज चल रही जो आपको मिलने चाहिए यहाँ पर काली लिनुक्स के अंदर और यह प्रॉपरली चला सकते हो विजाओ एनी एरा आपको यह अच्छा लगा अच्छा लगा तो प्लीज लाइक मारना एम करते हैं 500 लाइक्स का मेरेको मालो मैं इतना तौप आसाने से करते हो गया और मैंको नए हो तो सब्सक्राइब करकी जाना और नीचे कमेंट ज़रू करना कि नेक्स्ट वीडियो में कौनसे टॉपिक बनाओ गाईस और करेंटली गीवए भी चल रहा है नेरे चैनल पर तो आप जाके देख कर सकते हो वाइफाई दी आथन्टिकर एके वाइफाई जामर का गीवए कर चल रहा है तो आप चेक कर सकते हो और मैं वाइगोस आपको मिलता दूसरे वीडियो पर पीस आउट झाल